हेलो दोस्तों, पुनः एक बार स्वागत है आप सबों का मेरे YouTube channel study26 पे। और आज हम लोग जो histography का टॉपिक जो उसमें देख रहे थे उसी में हम लोग देखेंगे कि kashi prasad jaiswal जो कि इतिहासकार हैं, राष्ट्रवादी इतिहासकार हैं, तो ये पहले ध्यान रखिएगा कि वे कैसे, उनका अप्रोच कैसा था। तो वो राष्ट्रवादी इतिहासकार हैं, तो उनके बारे में आज देखेंगे कि kashi prasad jaiswal जो हैं राष्ट्रवादी इतिहासकार हैं, तो आखिर उनके द्वारा जो कार्य किए गए, यानी जो उनके द्वारा कार्य भारत में आरंभ किया गया, तो वो क्यों आखिर हुआ, तो पहले वो समझेंगे। दूसरी बात हम लोग इसी में समझेंगे कि उनके द्वारा कौन सी पुस्तकें लिखी गई, और तीसरी बात इसमें हम लोग समझेंगे, जैसे कि हम लोग क्या समझेंगे पहले ये देख लें। तो सबसे पहला होगा कि उनके द्वारा जो ये कार्य आरंभ किया गया वो राष्ट्रवादी हैं, तो क्यों आखिर, तो ये पहले हम लोग समझें कि राष्ट्रवादी आखिर क्यों, इतिहास लेखन राष्ट्रवादी जो हुआ था उसको हमने पढ़ाया है, प्लेलिस्ट में आप देखेंगे तो उसके मुताबिक आपको समझ में आ जाएगा राष्ट्रवादी आखिर उनका क्या उद्देश्य था, तो और इनका क्या था, वो उसी से सिमिलर है। पहला चीज़ इसमें ये। दूसरा इनका देखेंगे सामान्य परिचय, कि इनका सामान्य परिचय जीवन कैसा था, तो और तीसरी इन्होंने जो भी कार्य इतिहास के क्षेत्र में किया है तो उनकी पुस्तक और उनका कार्य, और चौथा इनका मूल्यांकन, फोर्थ पॉइंट इनका होगा मूल्यांकन। तो इन तमाम चीज़ों को हम लोग देखेंगे आज। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि आखिर वो किस प्रकार उनका कार्य हुआ, कैसे उन्होंने किया, और उनके द्वारा जो भी लेखन कार्य भारतीय इतिहास में किया गया है तो उसको किस तरीके से देखा जाए और कितना महत्व का है वो। तो इन तमाम चीज़ों को आज हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, भारत में अंग्रेजी सत्ता की स्थापना जब हो जाती है उसके बाद होता है क्या कि भारत में अंग्रेजी सत्ता के औचित्य को ठहराने, मतलब विदेशी लोग जो ब्रिटिश इतिहासकार हैं, यानी जिनको हम लोग साम्राज्यवादी इतिहासकार बोलते हैं, तो उनके द्वारा एक योजना यानी एक कार्य किया गया कि उन्होंने ये बताने का कार्य आरंभ किया कि देखिए भारत में जो ब्रिटिश सत्ता स्थापित हुई है उसका मेन उद्देश्य जो है आपके भलाई के लिए है। भले ही हम व्यापारी के रूप में आए, लेकिन हमने जो भी यहाँ से टैक्स वगैरह रेवेन्यू के रूप में वसूल किया है उसका कार्य हमने आपके लिए ही किया है, आपकी भलाई के लिए किया है, वो बताने का प्रयास करने लगे।
और यही साम्राज्यवादी लोग कहलाए। तो इन्होंने अपने हिसाब से भारतीय इतिहास को लिखने का कार्य किया और तोड़ मरोड़ कर उन्होंने लिखा इसे। और जब उन्होंने भारतीय इतिहास को लिखा तोड़ मरोड़ कर अपने ढंग से लिखने का मतलब उन्होंने सब कुछ अच्छा ही बताने का प्रयास किया। बताया कि अंग्रेजी सत्ता जो भारत में स्थापित हुई उसका औचित्य ये है कि वो भारत में कुछ अच्छा कर रही है और करती आ रही है, उसका कोई अपना औचित्य नहीं है। उन्होंने अपने स्वार्थ के लिए नहीं बल्कि आपके लिए कार्य किया है, ये बताने का काम किया। तभी इन तमाम चीज़ें और इतिहास लेखन को जब इस तरीके से इतिहास लिखा जा रहा था कि भारतीय अतीत को भी वे झुठलाने का कार्य कर रहे थे, वो बता रहे थे कि आप तो नटों के देश वाले लोग हैं, आपके यहाँ तो सभ्यता थी नहीं, हमने आपको सभ्य बनाया, आप तो असभ्य लोग थे। ये तमाम चीज़ें जब ये इतिहासकार मतलब ब्रिटिश इतिहासकार यानी साम्राज्यवादी लोग कर रहे थे तो उसी की प्रतिक्रिया में राष्ट्रवादियों ने इतिहास लिखा। और जब इन्होंने आरंभ किया तो इसी में एक इतिहासकार का नाम आता है k. p. jaiswal, जिसे हम लोग kashi prasad jaiswal के नाम से जानते हैं। तो पहले तो ये समझिए कि आखिर राष्ट्रवादी इतिहास लेखन क्यों आरंभ हुआ। तो हमने आपको बताया कि साम्राज्यवादियों ने अपने ढंग से जब भारतीय इतिहास को तोड़ मरोड़ कर लिखा और उन्होंने सारे औचित्य अपने ढंग से परोसने का कार्य किया, तब भारतीयों में राष्ट्रवादी लोगों ने यानी भारत के बारे में सोचने वालों ने यहाँ का इतिहास लिखना आरंभ किया। और इसी इतिहासकारों में से एक है k. p. jaiswal, जिनको, जिनका पूरा नाम है kashi prasad jaiswal. तो आज चलिए हम लोग उन्हीं के बारे में पढ़ेंगे कि आखिर kashi prasad jaiswal जो है उनका अब देखते हैं कि वे क्या-क्या किए उन्होंने। और उन्होंने ही प्राचीन भारतीय विरासत और राष्ट्रीय गौरव को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया और ऐतिहासिक शोध अनुसंधानों के क्षेत्र में वो कूदे और उसके बाद उन्होंने ऐतिहासिक शोध और अनुसंधान के बाद भारतीय इतिहास को लिखने का कार्य किया। तो सबसे पहले उनका सामान्य जीवन, अब इसमें हम लोग देखेंगे सामान्य जीवन। देखिए, किसी के बारे में जानने से पहले उनके जीवन को भी समझना जरूरी है कि वे कौन परिस्थिति, कैसी परिस्थितियां थी जहां से उभर उठ के आए और फिर उन्होंने भारतीय इतिहास को लिखा। तो उसको समझते हैं पहले और फिर हम लोग उनके द्वारा जो लिखी गई बातें हैं उसको हम लोग देख लेंगे। तो चलिए पहले इनके सामान्य जीवन को अब समझते हैं कि आखिर उनकी जीवनी कैसी रही। kashi prasad jaiswal का जन्म हुआ था 27 नवंबर 1881 को झालदा, जो है पहले बिहार में था, पश्चिम बंगाल में है, वहीं पे हुआ था। देखिए 1881 याद कैसे रहेगा, तो 1885 में कांग्रेस की स्थापना हुई, उससे 4 वर्ष पहले इनका जन्म हुआ है, तो ये याद रखिए। इनके पिता शाहू महादेव उनका नाम था, इनके पिता का साहू महादेव, और जो कि मतलब उनकी अच्छी स्थिति तो थी नहीं, बाद में उनकी स्थिति सुधारने के बाद अपने बच्चों को शिक्षा भी दिलाने लगे और जिसके लिए वे मिर्ज़ापुर उसको ले यूपी में जो पड़ता है वहाँ पे उनको अपने बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा दिलवाए। k. p. jaiswal को लंदन मिशन हाई स्कूल से आरंभिक शिक्षा मिली। देश तभी देश में स्वतंत्रता संग्राम छिड़ गया, जिसका जायसवाल के मस्तिष्क पर गहरा प्रभाव पड़ा। इसी समय मान लीजिए कि आप जान ही रहे हैं कि उस समय बहुत अच्छी स्थिति तो थी नहीं और उनका शिक्षा दीक्षा हो रहा था, और इसी समय आप देखेंगे भारत में स्वतंत्रता संग्राम भी आरंभ हो गया, जिसके पश्चात वो 1906 में इंग्लैंड गए और वहाँ से 1909 में एमए किए, इतिहास में उन्होंने एमए किया और उसके पश्चात हुए वहाँ से बैरिस्ट्री भी पास करते हैं। बैरिस्ट्री पास करने के पश्चात हुए क्या होता है कि वहाँ से फिर वापस वो 1910 ईस्वी में भारत लौट आते हैं। भारत आने के पश्चात कलकत्ता विश्वविद्यालय के उस समय तत्कालीन कुलपति थे सर आतुसो आशुतोष मुखर्जी। सर आशुतोष मुखर्जी जो हैं कलकत्ता विश्वविद्यालय के उस समय कुलपति थे, तो उन्होंने उन्हें इतिहास पढ़ाने के लिए बुलाया और वे स्नातक मतलब एमए के छात्रों को वहाँ पे पढ़ाने का कार्य करने लगे। उन्होंने वहाँ काम पढ़ाने का कार्य किया, लेकिन बाद में वे उस जगह को छोड़ के, मतलब कलकत्ता छोड़ के वो पटना आ गए और पटना विश्वविद्यालय में सिंडिकेट की ओर से भी उनको पुरातत्व विभाग का रीडर बनाने का आग्रह किया गया। उसके बाद वे मतलब इस पद पे चयनित भी हुए और इस पद को उन्होंने सुशोभित भी किया, मतलब इस पद को ग्रहण भी किया। बाद में इस पद को भी उन्होंने त्याग दिया और वो इसको छोड़ के फिर अगले कार्य में अपने जीवन का जो भी है उसमें वो लग गए। लेकिन अभी उनके सामने सबसे बड़ी समस्या ये है कि उनकी आरंभिक स्थिति ऐसी थी कि वो सारा चीज़ तो कर रहे हैं, बट उनके सामने समस्या ये है कि अब उनको आजीविका का भी संकट होने लगा कि भाई आजीविका अपना किस प्रकार चलाया जाए। इसीलिए उन्होंने क्या किया, अपनी आजीविका चलाने के लिए वकालत का कार्य आरंभ किया और फिर वे विद्या के लिए प्राचीन भारतीय इतिहास पर शोध कार्य भी आरंभ कर दिया। मतलब उन्होंने वकालत और अपना अध्ययन आरंभ रखा। देखिए, आप अगर आपकी आजीविका के लिए आपको कुछ करना पड़े तो कर सकते हैं आप, उसके साथ साथ आप पढ़ाई भी रखें, जारी रखें तो कोई दिक्कत नहीं है। वही कार्य उन्होंने किया। जायसवाल ने पुरालिपि और प्राचीन मुद्रा यानी कॉइन्स इन सबों को कलेक्ट किया और उसके बाद उन्होंने उसका अध्ययन अध्यापन करना प्रारंभ किया। खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख जो आप देखते हैं उसको उन्होंने मतलब आर डी मुखर्जी के साथ उसको पढ़ने का कार्य किया। उन्होंने वे संग्रहालयों तथा या पुस्तकालयों में हाई कोर्ट से ज़्यादा मतलब वकालत से ज़्यादा वे अपने अध्ययन अध्यापन में समय व्यतीत करते थे, यानी पुस्तकालय और जो है।
इन सभी चीज़ों में संग्रहालय में वो ज़्यादा समय अपना व्यतीत करते थे। 1915 में स्थापित Bihar and Orissa research society की संस्थापकों में से ये अग्रगण्य थे। यानी इन्होंने जब बिहार और उड़ीसा में रिसर्च सोसाइटी की स्थापना हो रही थी, Bihar and Orissa research society की, तो उसमें इनका भी योगदान था। पटना संग्रहालय की स्थापना में भी इनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है। और उसके बाद देखिए पाटलि, उसके बाद इन्होंने क्या किया, 1917 में पटना से निकलने वाली एक पाटलिपुत्र नामक एक पत्रिका थी, उसका संपादन किया। पाटलिपुत्र तो ये जो पटना से निकलती थी उसका संपादन इन्होंने किया। उसके संपादक में उन्होंने कई महत्वपूर्ण लेख भी लिखे, मतलब उसमें उन्होंने कई एक अपने लेख को लिखा था। 1906 में मिर्ज़ापुर से निकलने वाली कलवार गजट एक है, जो कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि कलवार गजट के संपादक कौन थे, तो k. p. jaiswal थे, जो कि मिर्ज़ापुर से निकलती थी। तो इसको भी आप ध्यान रखिए, k. p. jaiswal ने कलवार गजट जो कि उसको संपादित करने का कार्य किया था। कलवार गजट का संपादन इन्होंने किया था। 1924 में जब बोध गया में बौद्ध मंदिर के लिए जांच समिति का गठन हुआ था, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से इन और हिंदू महासभा ने इनको नामित किया था और ये इसके इस जांच समिति के एक सदस्य के रूप में नामित हुए थे और वे इसमें कार्य भी किए थे। उसके बाद भारत का हाँ, अब इनके देखिए 1934 से 1946 में दो बार भारत भारतीय मुद्रा समिति के सभापति भी ये रहे। वे पहले भारतीय हैं, k. p. jaiswal पहले ऐसे इंसान हैं या भारतीय हैं जो जिनका व्याख्यान लंदन में रॉयल एशियाटिक सोसाइटी में अक्टूबर 1935 में मौर्य सिक्कों के विषय में कराया गया था। ये पहले भारतीय हैं जिनको ये अवसर मिला था कि वे रॉयल एशियाटिक सोसाइटी जो है लंदन में थी। अगर आपसे पूछे कि इसकी स्थापना कब हुई तो आप कमेंट करके बताइए कि इसकी स्थापना कब हुई थी। तो इसमें भी वो गए थे। तो ये आप इसको ध्यान रखिएगा कि इनके द्वारा आरंभिक चीज़ें जो थी ये अब हमने बताने का प्रयास किया। अब देखते हैं इनकी बुक के बारे में। इनकी एक पुस्तक का नाम है Hindu polity, इनकी पुस्तक का ही नाम है Hindu polity. तो ये याद रखिएगा Hindu polity किसकी पुस्तक है। आपसे पूछा जाता है कि Hindu polity किसकी पुस्तक है, तो आप पहली बात तो k. p. jaiswal का नाम याद रखिएगा, Hindu polity उन्होंने लिखा था। तो इसमें देखिए आखिर है क्या, Hindu polity का प्रकाशन 1924 में हुआ था। इसे यदि भारतीय इतिहास में क्रांति पैदा करने वाला पुस्तक कहें तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगा। और उसके बाद इस पुस्तक के रचना काल में समूचा देश राष्ट्रीयता की भावना और उत्साह में था। जब इसका लेखन हो रहा था, जब इसको लिख रहे थे k. p. jaiswal, उसमें पूरा देश में राष्ट्रीयता की भावनाएं उभर के आ गई थी और पूरा देश स्वतंत्रता आंदोलन में कूद पड़ा था और स्वतंत्रता अब चाह रहा था, अंग्रेज को भारत से निकालने की सारी कोशिशें हो रही थी भारत में। उसी समय इन्होंने Hindu polity नामक पुस्तक को लिखा था। अंग्रेज इतिहासकार भारत के अतीत के गौरव को आ, मतलब एक तरह से अतीत के गौरव को झुठला रहे थे। वो मान नहीं रहे थे कि भारत में कोई अतीत में कोई साम्राज्य वगैरह था या भारत कोई सभ्य था, ऐसा कुछ। तो इस पे इन्होंने गहरा अध्ययन कर यह साबित करने का प्रयास किया कि भाई देखिए, आप जो बोल रहे हैं कि भारत के अतीत में मतलब कुछ अच्छा नहीं था, तो ऐसा नहीं है। भारत में सफल प्रजातंत्र की व्यवस्था उत्तर वैदिक काल में ही थी। मतलब प्रजातंत्र का मतलब होता है कि आज आज जो भारत देख रहे हैं जहाँ पे सबको ये अधिकार होता है, लोकतंत्र जिसको बोलते हैं हम, वही प्रजातंत्र है एक तरह से। तो उसकी व्यवस्था सबसे पहले हम लोग जानते हुए वैशाली गणराज्य जो है सबसे पहला है जो कि प्रजातंत्र को लेकर या लोकतंत्र यहाँ पे था दुनिया में। तो वही वो बोल रहे हैं कि भाई देखिए, उत्तर वैदिक काल में ही हमारे यहाँ पर प्रजातंत्र की व्यवस्था थी। उन्होंने अकाट्य तर्क दिया कि भाई देखिए, प्राचीन भारत में निरंकुश राजतंत्र नहीं था, बल्कि संवैधानिक और जनता के प्रति उत्तरदायित्व शासन यहाँ था। मतलब आज जो अवधारणाएं हैं या अंग्रेजी इतिहासकार जो बोल रहे थे कि भाई देखिए हम आए तो आपको समानता की चीज़ मिली या नहीं, तो वो बोल जो रहे थे कि संवैधानिक चीज़ें जो विकसित हुई वो हमारे आने से, तो इन्होंने उसे अस्वीकृत किया और बताया कि देखिए आप जो आज कर रहे हैं वो हमारे यहाँ बहुत पहले से था। तो इन्होंने अपने पुस्तक Hindu polity में इन चीज़ों का खंडन किया जो अंग्रेज लोग बोल रहे थे। उन्होंने अपनी पुस्तक को दो भाग में लिखे। प्रथम भाग में उन्होंने प्रजातंत्र का विवरण और दूसरे भाग में उन्होंने राजतंत्र का विवरण दिया। यानी Hindu polity दो भाग में विभाजित है पुस्तक, यह आप ध्यान रखिएगा। तो अब सबसे पहले Hindu polity में आखिर है क्या, तो Hindu polity में आप देखिएगा इन्होंने एक तरह से अंग्रेज़ों के द्वारा जो भारत पे लांछन लगाया जाए जा रहा था कि भाई आपके यहाँ तो कोई चीज़ है नहीं, तो उनका इन्होंने जवाब देने का कार्य किया है इसी पुस्तक में। और इसे दो भाग में बांटा है। पहला में इन्होंने राजतंत्र, नहीं ये तो दूसरे में इन्होंने बताया राजतंत्र के बारे में, और पहले में उन्होंने बताया है कि कि भाई देखिए जो भारत में है, पहले में इन्होंने प्रजातंत्र के बारे में बताया, यानी प्रजातंत्र और राजतंत्र की चर्चा इस पुस्तक में उन्होंने बताया। और इन्होंने ही सबसे पहले बताया कि भाई देखिए जो आप बोल रहे हैं संवैधानिक यानी कि प्रजातंत्र का भारत में नहीं था प्रजातंत्र, तो वो तो हमारे यहाँ उत्तर वैदिक काल में ही था, तभी से है, यहाँ पे कोई निरंकुश शासन नहीं था, बल्कि सारा चीज़ अच्छा ही इन्होंने बताने का कार्य किया है। k. p. jaiswal की एक और पुस्तक है जो कि history ऑफ इंडिया के नाम से इनकी पुस्तक है, जो कि 150 ईस्वी से 350 ईस्वी तक इसका इतिहास इसमें लिखा गया है, जो कि 1930 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। history ऑफ इंडिया जो कि 1930 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। इस पुस्तक में इन्होंने k. p. jaiswal साहब ने भी ए स्मिथ के द्वारा जो कही गई थी बातें, उस विचार का खंडन किया कि कुषाणों के अंत के पश्चात आंध्र राजवंश और गुप्त साम्राज्य के उदय के बीच की अवधि में संपूर्ण संपूर्ण भारतीय इतिहास अंधकार का युग था। यानी देखिए V A Smith, Vincent Arthur Smith इनका नाम है, इन्होंने लिखा है, इनकी पुस्तक का नाम है अर्ली history ऑफ इंडिया। इनकी पुस्तक का नाम है अर्ली history ऑफ इंडिया। तो ये विंसेंट आर्थर स्मिथ जो है उनकी पुस्तक का नाम नाम है, ये आप ध्यान रखिएगा, अर्ली history ऑफ इंडिया। तो ये किसके पुस्तक का नाम है? तो वी ए स्मिथ की पुस्तक का नाम है अर्ली history ऑफ इंडिया। तो इसी में इन्होंने सबसे पहले देखिए भारतीय अतीत को यानी प्राचीन भारत को व्यवस्थित रूप से लिखने का कार्य वी ए स्मिथ ही किए थे। इसी पुस्तक में इन्होंने बताया है कि भाई देखिए कि कुषाण की कुषाण काल का जब अंत हो जाता है उसके बाद जो है भारत में गुप्त और आंध्र सातवाहन काल तक अंधकार युग के रूप में उन्होंने बताने का कार्य किया था। उन्होंने पुराण और साहित्यिक अभिलेखों और सिक्कों के आधार पर एक एक कड़ी जोड़कर यह साबित कर दिया, किसने, k. p. jaiswal ने, कि गुप्त गुप्त साम्राज्य जब समाप्त हो गया, मतलब इसकी स्थापना से पूर्व जो है, जो उन्होंने बताया था कि भाई कुषाण के बाद जो है गुप्त की स्थापना से पूर्व तक भारत अंधकार युग था, तो इन्होंने बताया कि नहीं ऐसा नहीं है, उसकी स्थापना से पूर्व नाग और वाकाटक साम्राज्य का शासन चल रहा था, यानी वाकाटक वंश यहाँ पे शासन कर रहा था। आप देखिएगा चंद्रगुप्त द्वितीय का वाकाटक राजवंश से कैसा संबंध था वो इतिहास में जब हम पढ़ेंगे तो इससे रिलेट हो जाएगा वहाँ पे। उनकी यह पुस्तक राजनीतिक इतिहास के क्षेत्र में सर्वाधिक चर्चित और प्रसिद्ध पुस्तक थी। 1924 में इनकी पुस्तक, एक और इनकी पुस्तक है जो कि an imperial history of India प्रकाशित हुई, जो कि 1934 में। पहली पुस्तक जो है Hindu polity, दूसरी पुस्तक जो थी history ऑफ इंडिया थी 1930 में, और तीसरी जो है an imperial history of India जो कि 1934 में प्रकाशित हुई, जिसमें इन्होंने ईसा पूर्व मतलब 700 से 770 ईस्वी तक यानी लगभग 1000 वर्षों का इतिहास इसमें लिखा है उन्होंने। इसमें इन्होंने लिखने के लिए, इस पुस्तक को लिखने के लिए इन्होंने मंजूश्री मूलकल्प जो कि बौद्ध साहित्य है, मंजूश्री मूलकल्प और बौद्ध ग्रंथ ही है वो, वो उस के आधार पर उन्होंने सुंदर विवेचना किया कि है कि और अनेक गुत्थियों को सुलझाने का प्रयास किया। राजनीतिक इतिहास के क्षेत्र में जो अवदान उनका अंतिम है वह नेपाल के इतिहास और तिथि क्रम का पर है। नेपाल के इतिहास का यह काल भी बहुत ही अंधकारवृत्त समझा जाता था। यानी देखिए, उन्होंने राजनीतिक इतिहास को जब लिखा तो उसमें उनका सबसे मतलब उनके द्वारा जो पुस्तकें लिखी गई, इसके अलावे भारतीय इतिहास के अलावे उन्होंने नेपाल के इतिहास को लिखा, जिस काल नेपाल के जिस काल को लोग समझते थे कि वो अंधकार का युग था, उसे उन्होंने लिख के सबके सामने प्रकट करने का कार्य किया। जायसवाल ने अनेक अप्रकाशित ग्रंथों की भी रचना की और पांडुलिपियों का संपादन भी किया, जो कि विद्वत्तापूर्ण व्याख्यानों के साथ किया था उन्होंने। कौटिल्य के अर्थशास्त्र पर जो भट्ट स्वामी की टिप टिप्पणी यानी टीकाएं लिखी गई है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र है जो कि चंद चंद्रगुप्त मौर्य के समकालीन थे कौटिल्य, वो उनके आप देखिएगा प्रधानमंत्री के रूप में रहते हैं, प्रधानमंत्री कहें या कहें सलाहकार, तो कौटिल्य थे, उन्होंने अर्थशास्त्र लिखा, उसी पर भट्ट स्वामी टीका। ये होता है कि आपके पुस्तक में कोई चीज़ लिखी हुई है तो उसको सरल रूप से बताने के लिए उस पर उसको जो और सरल सरल रूप से लिखा जाता है उसी को टीका बोलते हैं। तो टीका लिखने का भट्ट स्वामी ने किया था, तो उसे संपादित करने का कार्य भी इन्होंने general of the Bihar and Orissa research society के अंतर्गत किया था। किसने? तो k. p. jaiswal में इन्होंने उसको मतलब भट्ट स्वामी के द्वारा जो टीका लिखा गया था कौटिल्य के अर्थशास्त्र पर, उसको प्रकाशित इन्होंने करवाया। मुद्रा शास्त्र के अध्ययन में भी जायसवाल का महत्वपूर्ण योगदान है। इसमें भी उनके अनेक शोध निबंध प्रकाशित हुए। history ऑफ इंडिया जो इनकी पुस्तक है, उन्होंने उन्होंने गंगा घाटी की बहुत सी मुद्राओं का विवेचना किया। उन्होंने कुछ आहत सिक्कों मुद्राओं को मौर्य से संबंधित कर एक स्वार्थ अभिन्न सर्वथा अभिनव मत प्रतिपादित किया, जिसकी तत्कालीन एशियाटिक सोसाइटी के विद्वानों द्वारा आलोचना की गई थी। तो ये तमाम चीज़ें आप देख। अभिलेखों के अध्ययन और अनुसंधान की दृष्टि से खारवेल का अध्ययन अभिलेख जो था वो काफ़ी विवादास्पद विषय रहा है। जायसवाल ने इसे अपने निबंधों के माध्यम से अच्छी तरह सुलझाने का कार्य भी किया था। किसको? तो खारवेल का जो अभिलेख है, हाथी गुफा अभिलेख, उसको उसके ऊपर उन्होंने अनुसंधान किया, उसको समझने का प्रयास किया और उसके बाद उसे लोगों के सामने लाने का यानी उसे लिखा, उसके बारे में लिखने का प्रयास किया। जायसवाल ने इस माध्यम से चित्र सुलझाने साथ ही अशोक के अभिलेख, अशोक के राज्यारोहण की तिथि, ब्राह्मी लिपि की उत्पत्ति, भुवनेश्वर मंदिर के अभिलेखों का संपादन, अयोध्या का शुंग अभिलेख, पुष्यमित्र शुंग का अयोध्या अभिलेख जो है उसको, उसके बाद समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति जो है उसे और मुहरों का अध्ययन तथा अनेकानेक अभिलेखों तथा तिथि क्रम के अनुसार उनकी व्याख्या प्रस्तुत कर उन्होंने अपने इतिहास दर्शन को अत्यधिक महत्वपूर्ण बनाया। यानी उनके द्वारा पुरातात्विक साक्ष्य जो भी प्राचीन काल के थे उसका उन्होंने क्या किया, उसको उन्होंने पढ़ा, जांचा और उस पर शोध कर उसे लिखने का कार्य किया और उन्होंने एक नई विचारधारा यानी एक नई कंसेप्ट लोगों के सामने रखा। जायसवाल, अब देखिए एक इतिहासकार के रूप में इनका मूल्यांकन, अब इनका मूल्यांकन को देखते हैं, इनका मूल्यांकन कैसे है, तो इसको अब समझते हैं। तो मूल्यांकन इनका समझिए अब। तो मूल्यांकन में आप अच्छी और बुरी दोनों ही बातें लिखते हैं, तो इसीलिए मूल्यांकन में ये याद रखिएगा कि उनकी अच्छाई और बुराई दोनों को लिखा जाए। देखिए, जायसवाल परंपरागत इतिहासकार की तरह लकीर के फकीर नहीं थे, यानी वो हवा हवाई बातें नहीं करते थे, यानी उन्होंने जो भी बातें कही है उन्हें उन्होंने तर्क के आधार पर, यानी उसे लिखने के लिए उन्होंने शोध भी उसमें किया, तब उनसे उन्होंने स्वीकार किया। उन्होंने इतिहास की सभी बातों को ज्यों के त्यों स्वीकार नहीं किया, उन पर उन्होंने उन पर पाश्चात्य विद्वानों के विचारों का पूरा प्रभाव था। वे यानी पाश्चात्य विद्वान जो कि भारतीय गौरव को छुपाने का कार्य कर रहे थे, उसका उनके ऊपर बहुत प्रभाव था, इसलिए वे चाहते थे कि भारतीय गौरव जो है उसे सामने, सबके सामने लाया जाए। ये उन्होंने कार्य करने का प्रयत्न उनका जारी रहा था और ये उन्होंने किया भी। वे प्राचीन भारतीय संस्कृति के विषय में प्रस्तुत विचारों को यथावत स्वीकार करने की अपेक्षा उनकी वैज्ञानिकता पर अधिक ध्यान देते थे तथा घटनाओं के कारणों की खोज एवं नवीन तथ्यों को प्रकाश में लाने का प्रयास उन्होंने किया। वे अपने इतिहास लेखन में अधिवक्ता की पद्धति अपनाते थे, यानी वे किसी भी चीज़ को जैसा है वैसा नहीं स्वीकारते थे, यानी उन्होंने किसी भी चीज़ को तर्क के आधार पर स्वीकारा। उन्होंने देखा कि आखिर वो सही है या नहीं है। जैसे एक वकील किसी भी चीज़ को तब तक स्वीकार नहीं करते हैं जब तक कि वे बातें तर्क के आधार पर ना हो, यानी वे तर्क वितर्क करने के पश्चात ही उसे स्वीकारते हैं कि हाँ भाई ये सही है, ये गलत है। यानी उनको तर्क वितर्क करने की उनकी भी अपनी एक आदत थी, चूँकि वो वकील ही रहे थे पैसे से, तो इस वजह से उनको भी तर उन्होंने हर चीज़ को जो भी इतिहास के बारे में उन्होंने देखा, पढ़ा या शोध किया, उसे तर्क के आधार पर स्वीकार किया, ताकि उसे फिर बाद में कोई चुनौती नहीं दे सके। kashi prasad jaiswal की कृतियों में Hindu polity धर्म, दर्शन, शासन, गणराज्य, सामाजिक व्यवस्था आदि की शिष्टता का चित्रण है। उनकी जो नहीं, उनकी जो पुस्तकें हैं उसमें हिंदू विचार और धर्म, दर्शन, शासन, गणराज्य, सामाजिक व्यवस्था आदि की चर्चाएं की गई है। उन्होंने भारतीय इतिहास लेखन के क्षेत्र में जो मौलिकता प्रदान की वह मार्गदर्शक यानी मार्ग प्रदर्शक के लिए, मार्गदर्शक के रूप में कार्य करेगा। यानी जो भी इतिहास लिखने वाले आएंगे उनके लिए वो मार्गदर्शक का कार्य करेगा, जो उनके द्वारा इतिहास लेखन के क्षेत्र में जो एक नई चीज़ें खोज कर यानी नई विचार जो खोज कर प्रस्तुत की गई, और वे इतिहास प्रेमियों के दिलों में हर हमेशा जीवित रहेंगे। उनके कार्य क्षमता के संबंध में यह कहा जा सकता है कि अकेले किसी एक व्यक्ति द्वारा इतिहास के विभिन्न क्षेत्रों में इतना कार्य नहीं किया गया जितना कि k. p. jaiswal ने किया। यानी k. p. jaiswal ने इतिहास के क्षेत्र में इतिहास के बारे में उन्होंने जितना भी बताया वो कम नहीं है, बहुत ज़्यादा है, और उन्होंने उसे तर्क के आधार पर बताने का कार्य किया। तो चलिए, हमने इस लेक्चर के माध्यम से सोचा था कि आपको कुछ ऐसे भी राष्ट्रवादी, कुछ मार्क्सवादी, कुछ प्राच्यवादी जो भी ओरिएंटलिस्ट historian हैं उनके बारे में धीरे-धीरे हम इस लेक्चर में बताने की कोशिश करेंगे और उसमें बताएंगे कि आखिर इतिहास की रूपरेखाएं कैसी रही और इतिहास को किस तरह उन्होंने लिखने का कार्य किया और उन्होंने उस अप्रोच, अगर कोई राष्ट्रवादी है तो वो राष्ट्रवादी अप्रोच को किस तरीके से अपनाया, वो चीज़ इसके माध्यम से हम लोग समझने का प्रयास करेंगे हर एक हर एक लेक्चर में। और हमने कोशिश भी किया है कि अपने हर लेक्चर में आपको उन तमाम चीज़ों से अवगत कराएं। इसी तरह आप हमारे चैनल पर बने रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।